इसे एक और सीट के बात करते हैं मुंगेर लोकसुभा सीट की जो बड़ी दिल्चस्प हो गई है जहां से जेडियू के पूर राष्ट्री अध्यक्ष चुनाव लड़ने के लिए मैदान में इतम जोर लगाए हुए हैं फिराल संसद भी हैं मगर कहा जा रहा है कि उनके लिए इतना असान राहसबार होने नहीं वाली है क्यों बंकजी क्या लगता है आपको देखे नीलम देवी आरजेडी से एंडिये की तरफ आ गई और उन्होंने एंडिये को समर्थन दे लिए आप ये बहुत बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं कि पॉलिटिक्स में कोई चीज फ्री तो होता नहीं है पॉलिटिक्स में बारगेन होता है पॉलिटिक्स में सौदेवाजी होती है ये राजनीती की हकीकत है और सिर्फ निलम देवी ही नहीं है प्रलाद यादब भी है और चेतन आनंद भी है चेतन आनंद आनंद मोहन के ब तो क्या लवली आनंद को शिवर दिया जाएगा या लवली आनंद सीवान जाएंगी क्या होगा किस तरीके से पुरस्कृत किया जाएगा क्योंकि एक सच ये भी है कि चेतन आनंद के पिता आनंद मोहन को जेल से बाहर निकालने के लिए जेल मैनुवल्स कानून में परिवर् रिट पिटिशन दाखिल किया गया और इसकी सुनवाई भी चल रही है ऐसे में बड़ा सवाल उठता है कि जिस तरीके से आनन्द मोहन सिंग ने रिन अदा करने की कोशिस किये तो क्या बदला पूरा हो गया या आनन्द मोहन सिंग ने कोई चीज़ के एवज में किया क्या उन सबाज सीट तो उनको चाहिए ये तै है लेकिन उनको मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा ये बड़ी बात है जहां तक नीलम देवी का सवाल है तो नीलम देवी के पती भी जो बाहु बली है अनन्द सिंग जिनको छोटे सरकार के नाम से बुलाया जाता है छोटे सरकार ज नाम लिया जाता है और यह नाम लेने वाले अनन सिंग के ही समर्थक हैं वही कहते हैं कि उन्होंने गलत तरीके से फसाया और इसलिए छोटे सरकार जेल में अब सवाल उठता है कि क्या सरकार की बहुत सारी एजेंसीज होती हैं सरकार की पुलिस इंवेस्टिगेशन करती है सर सरकार के तरफ से prosecution होता है जो बेल को लेकर के विरोध करता है क्या सरकार उस पे ढिल देगी एक तो बड़ा सवाल यह है पर दूसरी तरफ यह भी कहा जा रहा है कि नीलम देवी बीजेपी की उमिदवार मुंगेर से हो सकती तो क्या बीजेपी जेडियू को कहेगी कि आप मु एंडिये में लाने वाले विजे सिना थे विजे सिना उप मुख मंत्री है आखिरकार विजे सिना ने बीजेपी के सिर्ष नेत्रितु से क्या बात कराई थी जिस वज़ए से नीलम देवी एंडिये के पाले में आगे है बिजे सिना ने परलाद यादब को सिर्ष नेत्रित उससे क्या बात कराई थी कि प्रलाद यादव एंडिये के खेमे में आ गए हैं ये देखना दिल्चस्पे लेकिन नीलम देवी के कैम्प से ये आवाज आनी शुरू हो गई है कि नीलम देवी चुनाओ लड़ेंगे और चुनाओ लड़ेंगी तो बीजेपी के टिकेट पे ल उम्मिद्वार बन गई थे और ललन सिंग एंडिये के उम्मिद्वार थे ललन सिंग जीत तो गए थे लेकिन अपनी पतनी को ललन सिंग के खिलाप उम्मिद्वार बनाने की वज़े से अनन सिंग को बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा है ये अनन सिंग के समर्थ गये हैं उसकी जड़ में ललन सिंग अब सवाल उठता है कि राजनीती का चकर ऐसा गूमा है कि इसी मुञेर से ललन सिंग सांसद और नितीज कुमार की सरकार बचाने में नीलण देवी की बड़ी भूमिका है अब नीलन देवी को पुरस्कृत नितीज कुमार करेंगे तो RJD के दोरा पुखता तोर पर कर दी गई थी अब ऐसे में सवाल उठता है कि निलम देवी क्या उमिदवार बनती है और अगर निलम देवी मुंगेर से उमिदवार बनती है तो ललन सिंग का टिकट कट जाएगा या ललन सिंग को कहीं और शिफ्ट करा दिया जाएगा नवादा का भी नाम आ रहा है बेगु सराइ का भी नाम आ रहा है बेगु सराइ से बरतमान समय में सांसद गिराज सिंग है क्या गिराज सिंग नवादा चले जाएगे और ललन सिंग बेगु सराय आ जाएंगे ऐसे कई सवाल हैं जिनके जवाब ढूंडे जा रहा हैं जिनके जवाब तलाशे जा रहा हैं लेकिन ये एक बड़ी बात होगी अगर नीलम देवी ललन सिंग को रिपलेस करती हैं तो क्योंकि ध्यान करिए इसी दिसंबर के अंतिम सप्ता तक ललन सिंग जेडिव के दूसरे नंबर के नेता कहे जाते थे राष्टी अध्यक्ष थे वो हटे थे तो नैशनल नीज बना था बहुत तरह की बात हुई थी अब अगर नीलम देवी रिपलेस करती हैं तो जो अदाव जो लड़ाई बहुत पहले से दोनों के बीच में चल रही थी वो लड़ाई एक बार फिर से ये समझ में आएगा जनता के बीच में ये मैसेज जाएगा कि नीलम देवी ने फाइनली बदला ले लिया उनको मुंगेर से हटा दिया इस तरह की बात कही जाने लगेगी और न नीलम देवी के समर्थक ताल ठोक कर गुम करके कहने लगेंगे कि देखिये राजनीती में हमने क्या कुछ करके दिखा है लेकिन ऐसा होता है क्या ये देखने वाली बात होगी पर ये बिहार की सियासत में इसको लेकर के चर्चा बहुत तेज है बहुत तेज चर्चा की जा और नीलम देवी उम्मे दवार हो